नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। भारत और रशिया के बढ़ते नजदीकी से कम से कम दो देशों को सबसे अधिक परेशानी होता है। एक तो है चाइना, दूसरा है यूएस। जब से यूएस को ये मालूम पड़ा कि पीएम मोदी रशिया जाने वाले हैं और जब पीएम मोदी रशिया पहुंच गए और उसके बाद जिस तरीके से पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन मिलते हैं, इन सब चीजों को देखने के बाद यूएस के सिर में दर्द होना शुरू हो गया। यूएस कभी भी नहीं चाहेगा कि भारत और रशिया नजदीक आए। वहीं पर भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है कि रशिया जैसा एक ट्रस्टेड एलाई के साथ हम किस तरीके से अपने इकोनॉमिक रिलेशन को और मजबूत करें और साथ में हम ये भी कोशिश करें कि हमारे बीच में जो ट्रेड होता है उसको बढ़ाया जाए। सो, इस वीडियो में मैं यूएस के न्यूज आर्टिकल को रेफर करने वाला हूं और साथ में बीबीसी के न्यूज आर्टिकल को रेफर करूंगा ताकि हमें ये समझ में आए कि यूएस किस तरीके से पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन के इस मीटिंग को देखता है। geopolitics में कहने की जरूरत नहीं है कि एक एक शब्द के अपने अलग मायने होते हैं और साथ में अगर आपके देश के जो हेड ऑफ स्टेट हैं अगर वो कहीं पे जाते हैं या दूसरे किसी देश के हेड ऑफ स्टेट आपके देश में आते हैं तो किस तरीके से आप उनको welcome करते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये वॉशिंगटन पोस्ट का एक स्क्रीनशॉट है और अगर हमारे बीच किसी को भी ये लगता है कि ये फोटो को अनजाने में इस न्यूज़पेपर में जगह दिया गया है तो मैं बता दूं कि ये बहुत ही जानबूझ के इस फोटो को डाला गया है इस न्यूज़पेपर में, जहां पे बताया गया है कि किस तरीके से पीएम मोदी व्लादिमीर पुतिन से मिलते हैं और जो एग्जैक्ट शब्द का इस्तेमाल किया गया है वो है बेयर हग्स। इसका मतलब ये होता है कि जब आप अपने किसी खास नजदीकी से मिलते हैं और जब आपके अंदर इमोशन होता है तब जाके इस तरीके का आप उनके साथ गले मिलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे लिए समझने वाली बात है कि जहाँ पे हम भारतीय काफी खुश हैं या रशिया को एज एन ट्रस्टेड अलाई देखते हैं, वहीं पे जो हमारे अपोनेंट है या जो रशिया के अपोनेंट है उनको ये फोटो काफी चुभती होगी, जो कि हम साफ देख सकते हैं वॉशिंगटन पोस्ट में। नॉर्मली क्या होगा कि अगर इंडियन मीडिया इस तरीके का फोटो का इस्तेमाल करेंगे तो ये कहा जा सकता है या माना जा सकता है कि हमारे इंडियन मीडिया चीजों को बढ़ा चढ़ा के दिखा रहे हैं, लेकिन जब फॉरेन मीडिया इस तरीके का न्यूज आर्टिकल्स को छापते हैं और जानबूझ के इस तरीके का फोटो का इस्तेमाल करते हैं और कुछ इस तरीके का हेडलाइन का इस्तेमाल करते हैं तो ये बताता है कि कहीं ना कहीं यूएसए हो गया या और भी अलग-अलग वेस्टर्न कंट्रीज हो गया, उनको ये बात तो मालूम है कि भारत और रशिया के बीच में संबंध अच्छे हैं और चांसेस ये भी काफी हाई है कि भारत और रशिया के जो संबंध है वो आने वाले सालों में और भी मजबूत हो। ये न्यूज आर्टिकल the Washington post का है जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपके पास समय है तो आप भी जाके इस न्यूज आर्टिकल को पढ़ सकते हैं, जहां पे बहुत ही स्पष्ट शब्दों में ये लिखा गया है कि पीएम मोदी के द्वारा जो विजिट किया गया है रशिया और जिस तरीके से व्लादिमीर पुतिन और पीएम मोदी मिलते हैं, ये कहीं ना कहीं बहुत ही साफ इंडिकेशन था दुनिया के लिए कि व्लादिमीर पुतिन पीएम मोदी का या भारत का एक बहुत ही डियर फ्रेंड है। 2019 के बाद पीएम मोदी का ये पहला ऑफिशियल विजिट होता है जहां पे वो रशिया जाते हैं। साल 2000 में भारत और रशिया के बीच में एक अग्रीमेंट होता है जहां जिसके तहत भारत और रशिया ये फैसला करते हैं कि हर साल भारत के जो हेड ऑफ स्टेट हैं वो रशिया जाएंगे और ठीक उसके अगले साल रशिया के जो हेड ऑफ स्टेट है वो भारत आएंगे। तो जब भी किसी देशों के बीच में हर साल वहां के हेड ऑफ स्टेट मिलते हैं तो ये बहुत ही साफ इंडिकेशन होता है कि दोनों देशों के बीच में जो संबंध है वो काफी गहरे हैं और ये जरूरी भी होता है। जिस तरीके से अलग-अलग मुद्दों के ऊपर व्लादिमीर पुतिन और पीएम मोदी के द्वारा बात किया गया, तो यहाँ पे चांसेस काफी हाई होता है कि जो बहुत सालों से फंसे हुए मुद्दे होंगे उसे हम बहुत जल्दी रिजॉल्व कर सकते हैं। और जहां पे इसी न्यूज आर्टिकल में भारत के लिए एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है कि साउथ एशियन जायंट, तो कहने का मतलब है कि भारत के अंदर वो पोटेंशियल है जहां पे हम एक सही में ग्लोबल लीडर बन सकें। कहीं ना कहीं जिस तरीके से हमारे स्टेट्स और सेंटर को मिलके स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करना चाहिए और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना चाहिए, वो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि मिसिंग है। तो इसीलिए भी जो हमारे अंदर का जो एक ट्रू पोटेंशियल है वो अब तक बाहर नहीं आ पाया है। लेकिन इस चीज को जो वेस्टर्न मीडियाज हैं, जो यूएस है, वो बखूबी समझते हैं। और साथ में अगर बात किया जाए तो साल 2022 से, यानी कि जब से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुआ, तब से कॉन्टिन्यूअसली जो यूएस का अटेम्प्ट था वो ये था कि किसी भी तरीके से रशिया को आइसोलेट किया जाए। हालांकि जितना बिजनेस भारत रशिया से नहीं किया उससे कई गुना अधिक बिजनेस आज भी यूएसए कर रहा, लेकिन क्योंकि यूएसए एक कंप्लीट तरीके से हिपोक्रेट देश है जो कहता कुछ और है करता कुछ और है, वो रशिया के साथ आज भी अपने सभी जरूरतों को पूरा कर रहा, लेकिन वो दुनिया से ये उम्मीद करता है कि दुनिया रशिया के साथ बिजनेस ना करे। इसी बीच एक बहुत ही इंटरेस्टिंग घटना घटता है जब 8 और 9 तारीख को हमारे पीएम मोदी रशिया में रहते हैं, तो इसी बीच नेटो के जो मेंबर कंट्रीज होते हैं उनके भी मीटिंग्स होते हैं। तो कहने का मतलब है एक तरफ तो भारत रशिया से मिल रहा और रशिया भारत से मिल रहा और बढ़ चढ़कर हमारे पीएम को वेलकम कर रहा, वहीं दूसरी तरफ यूएस के द्वारा यह अटेम्प्ट किया जा रहा कि किसी भी तरीके से नेटो मेंबर कंट्रीज को साथ बुलाया जाए और रशिया को और भी आइसोलेट किया जाए। तो एक तरफ तो यूएसए दुनिया को यह दिखा रहा कि वो कितना कंसर्न्ड है और वो रशिया को आइसोलेट कर रहा, वहीं रशिया ये दिखा रहा कि रशिया आइसोलेटेड नहीं है, उसके पास आज भी बहुत ट्रस्टेड अलाय हैं। साथ में अगर बात किया जाए यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की के बारे में, तो इनके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाया जहां पे मैंने जो डिफेंस एक्सपर्ट्स है उनके ओपिनियन को या उनके एक्सपीरियंस को कोट किया और बहुत ही स्पष्ट शब्दों में कहा कि रशिया और यूक्रेन के वॉर के बीच में जो वॉर चल रहा है इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ ज़ेलेंस्की ही जिम्मेदार है और जितने भी लोग मारे जा रहे हैं यूक्रेन में इसके पीछे का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है वो सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की का ही बनता है। और साथ में अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं भारत भी ये नहीं चाहेगा कि रशिया के जो संबंध है वो चाइना के साथ अधिक मजबूत हो और कहीं ना कहीं चाइना भी ये नहीं चाहेगा कि भारत के संबंध रशिया के साथ मजबूत हो। आज के डेट में ऑलमोस्ट तीन ग्लोबल सुपर पावर हम कह सकते हैं, जिसमें कि पहला है यूएसए, दूसरा है रशिया और तीसरा है चाइना। चाइना का जो कैपेबिलिटी बढ़ा है बीते कुछ सालों में, इसको हम किसी भी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और चाइना आज के डेट में बहुत ही खुले तौर पे यूएस को चैलेंज कर रहा और उसके पीछे का वजह है कि जिस तरीके से चाइना अपने मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस किया है। जैसा कि मैंने कहा कि अगर इंडियन मीडिया या या यहाँ के लोग किसी भी तरीके से इस विजिट के बारे में बढ़ चढ़कर बात करेंगे तो शायद ये लग सकता है कि हम चीज़ों को ओवर एम्फेसिस कर रहे हैं। जहां पे पुतिन के स्पोक्स पर्सन दिमित्री पेस्कोव ने भारत और रशिया के संबंध के बारे में कहा कि जिस तरीके से भारत और रशिया अपने संबंध को मजबूत कर रहा, इसको देख के काफी वेस्टर्न कंट्रीज को काफी जलन महसूस हो रहा। और साथ में हमें एक चीज का और भी ध्यान देना है कि ऐसा नहीं है कि भारत और रशिया के बीच में जो संबंध अच्छे हुए हैं ये कोई एक रिसेंट डेवलपमेंट है। जब से भारत आजाद हुआ तब से भारत और रशिया के बीच में जो संबंध है वो काफी अच्छे हैं। इनफैक्ट अगर आप उसके पहले भी जाना चाहें तो उसके पहले भी जो हमारे संबंध थे वो यूएसएसआर के साथ काफी अच्छे थे और आजादी के बाद रशिया कह लें या, या यूएसएसआर कह लें, इन लोगों ने काफी हेल्प किया भारत में हैवी इंडस्ट्रीज सेटअप करने में। ये हमारे सामने बीबीसी डॉट कॉम का आर्टिकल है जहां पे मोर और लेस एग्जैक्टली वही बताया गया है जिस तरीके से द वॉशिंगटन पोस्ट में बताया गया है। और साथ में पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन का जो बॉडी लैंग्वेज है उसको एनालाइज किया गया है और बताया गया है कि किस तरीके से पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन मिले। जहां पे इसी आर्टिकल में यह भी बताया गया है कि किस तरीके से भारत आज के डेट में एक ग्लोबल इकोनॉमी बना है और भारत का जो प्रेजेंस है उसको आप किसी भी तरीके से इग्नोर नहीं कर सकते हैं। साथ में हमें एक चीज का और भी ध्यान देना है कि ये पॉसिबिलिटीज अब काफी बढ़ जाएगा जहां पे यूएसए किसी भी तरीके से भारत को अपने तरफ अट्रैक्ट करना चाहेगा। ऐसा हो सकता है कि यूएस भारत को कुछ डिफेंस के सामान दे सस्ते कीमत पे और कोशिश करे भारत को कि वो उसके तरफ चला जाए और रशिया से वो ड्रिफ्ट हो जाए। नॉर्मली एक आम इंसान के नजर में ये एक बस फोटो है, लेकिन जियोपॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से अगर आप देखेंगे तो जिस तरीके से व्लादिमीर पुतिन का बॉडी लैंग्वेज और जिस तरीके से अपने पीएम मिल रहे हैं, ये बता रहा कि क्या इंपॉर्टेंस है रशिया के पॉइंट ऑफ व्यू से भारत का और क्या इंपॉर्टेंस है रशिया का भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.